Countdown class six second edition exercise seven C seven C का क्वेश्चन नंबर वन जो है प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने सॉल्व कर लिया था। इस वीडियो में हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर का टू सॉल्व, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, electronic watch is sold for R S eight forty, ठीक है। एट फोर्टी में इसको बेचा गया है, ठीक है, at a profit of R S ninety और प्रॉफिट हमें नाइन्टी हुआ है, ठीक है। Find its cost price, cost price हम लोगों ने फाइंड आउट करनी है, ठीक है, एंड इसका प्रॉफिट परसेंट भी फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे first of all selling price है पहले, ठीक है, सेल की गई है एट फोर्टी की, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे सेलिंग प्राइस, ठीक है। सेलिंग प्राइस हमारे पास कितनी है, आर एस एट फोर्टी। Then हमारे पास क्या है, प्रॉफिट कितना हुआ है, आर एस नाइन्टी, तो यहाँ पे लिखेंगे प्रॉफिट आर एस नाइन्टी, ठीक है। हम लोगों ने क्या करनी है, कॉस्ट प्राइस फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, कॉस्ट प्राइस फाइंड आउट करेंगे और हमारे पास यहाँ पे प्रॉफिट है और सेल प्राइस है, तो हमारे पास फॉर्मूला कौन सा लगेगा, प्रॉफिट का लगेगा ना। ये देखिए प्रॉफिट का फॉर्मूला लगेगा। प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है, सेल प्राइस में से कॉस्ट प्राइस माइनस करनी होती है, ठीक है। तो हम ये वाला पहले फॉर्मूला लगा देते हैं, selling price minus cost price, ठीक है। इस तरह कॉस्ट प्राइस जो होगी वो खुद ही फाइंड आउट हो जाएगी, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, प्रॉफिट की जगह प्रॉफिट का की वैल्यू लगा देते हैं आर एस नाइन्टी, ठीक है। सेलिंग प्राइस की जगह भी हमें पता क्या है, आर एस एट फोर्टी आ जाना, ठीक है। और हमारे पास कॉस्ट प्राइस क्या है, हमने फाइंड आउट करनी है, तो कॉस्ट प्राइस की जगह कॉस्ट प्राइस ही आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ऐसा करते हैं कि कॉस्ट प्राइस को इधर ले आते हैं, ठीक है। कॉस्ट प्राइस इधर आ गया, इसके साथ माइनस था तो ये पॉजिटिव हो गया इधर आके, ठीक है। कॉस्ट प्राइस इधर आ गया और आर एस एट फोर्टी था, इधर ही रहने दें, और ये आर एस नाइन्टी इधर आके क्या हो जाएगा, यहाँ पे प्लस है तो इधर आके माइनस हो जाएगा, ठीक है। एट फोर्टी में से नाइन्टी को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, सेवन हंड्रेड फिफ्टी, ठीक है, तो ये हमारे पास क्या आ गई, कॉस्ट प्राइस आ गई, ठीक है, सेवन फिफ्टी। और अभी हम लोगों ने क्या करना है, प्रॉफिट परसेंट भी फाइंड आउट करना है। तो प्रॉफिट परसेंट का क्या फॉर्मूला होता है, ये देखें, ये है प्रॉफिट परसेंट का formula, profit by cost price multiply by hundred percent, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं इसका फॉर्मूला, ठीक है, profit percent is equal to, यहाँ भी है profit by cost price multiply by hundred percent, ठीक है। अब प्रॉफिट हमारे पास क्या है, वो वैल्यू पुट कर दें, नाइन्टी है, हम लोग यहाँ पे नाइन्टी पुट कर देंगे, ठीक है। कॉस्ट प्राइस हमारे पास कितनी है, कॉस्ट प्राइस आ गई है सेवन फिफ्टी, तो हम यहाँ पे सेवन फिफ्टी पुट कर देंगे, मल्टीप्लाई हंड्रेड परसेंट, ठीक है। अब क्या होगा, हमारे पास कटिंग हो जाएगी, ठीक है, ये ज़ीरो इस ज़ीरो से कट हो सकता है ना, यस, ठीक है। और क्या होगा हमारे पास, ये भी कटिंग हो जाएगा, ठीक है, ऐसे भी कट हो सकता है। फाइव के टेबल से दोनों को कट कर दें, फाइव के टेबल में टेन आता है टू ज़ार, फाइव के टेबल में सेवेंटी फाइव आता है फिफ्टीन ज़ार, ठीक है। अभी और भी फर्दर कट हो सकता है तो हम कटिंग कर देंगे इसकी। फिफ्टीन वन ज़ार फिफ्टीन होता है, फिफ्टीन कितनी ज़ार नाइन्टी होता है सिक्स ज़ार, ठीक है। तो ये हमारे पास देखिए कट होके क्या हुआ कि ये पहले मैंने ज़ीरो ज़ीरो से कट कर दिया, फिर इन दोनों को फाइव से सेम टेबल से कट करते हैं ना, तो फाइव से कट कर दिया, फाइव के टेबल में टेन आता है टू हज़ार, फाइव के टेबल में सेवेंटी फाइव आता है फिफ्टीन हज़ार। फिर इधर फिफ्टीन आया तो हम लोगों के पास ऊपर नाइन्टी था, ये कट हो सकता था ना, फिफ्टीन वन हज़ार फिफ्टीन होता है, फिफ्टीन के टेबल में नाइन्टी आता है सिक्स हज़ार, और सिक्स है और ऊपर टू है, सेंटर में साइन कौन सा है मल्टीप्लाई का, तो हम क्या करेंगे इनको मल्टीप्लाई, सिक्स टू हज़ार क्या आ जाएगा ट्वेल्व और सात परसेंट आ जाएगा, ठीक है। और नीचे वन का वन है तो ट्वेल्व को वन से डिवाइड भी करेंगे तो ट्वेल्व ही आ जाएगा। तो हमारे पास प्रॉफिट परसेंट क्या आ गया ट्वेल्व परसेंट, ठीक है। ये देखिए हम लोगों को फाइंड भी क्या करना था, कॉस्ट प्राइस पहले फाइंड आउट करनी थी, वो हमने पहले कर ली और फिर प्रॉफिट परसेंट करना था, ठीक है। कॉस्ट प्राइस हम लोगों ने इस तरह फाइंड आउट कर ली प्रॉफिट का फॉर्मूला लगा के, ठीक है। और देन हम लोगों ने प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला लगाया और प्रॉफिट परसेंट फाइंड आउट कर लिया, तो ये आंसर हमारे पास आ गया। होप सो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा, ठीक है। आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियोज़ में मैं नेक्स्ट इसके क्वेश्चंस सॉल्व करवाऊंगी, ठीक है।